Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज हम सीआरपीएफ ट्रेड्समैन में जो जॉब नोटिफिकेशन निकला था, ड्राइवर, मैकेनिक्स, धोबी, नाई और बहुत सारे पोस्टों पे निकला था, तो उस पर जो हम पेपर एनालिसिस का जो श्रृंखला स्टार्ट किए हुए हैं, तो थर्ड जुलाई 2023 में जो शिफ्ट टू में क्वेश्चन पूछे गए हैं हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। आपको बता दें, शिफ्ट वन में जो क्वेश्चन पूछे गए थे उसी के मुताबिक शिफ्ट टू में बहुत सारे क्वेश्चन जो है उस टॉपिक से पूछे गए हैं, तो ये देखते रहिएगा। तो इसलिए बताना, जितना भी क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं क्वेश्चन सही से देख के जाइए और उस टॉपिक को तो सही से आपको देख के जाना है। तो क्या करना है, study with crazy Guru channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और क्लास को शेयर कर दीजिएगा, और जितना भी अपडेट हो सीआरपीएफ ट्रेड्समैन के रिगार्डिंग यहाँ पे आपको बताया जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज का फर्स्ट जो क्वेश्चन था, ग्राम पंचायत भारतीय संविधान में कौन से संविधान संशोधन से ए, मतलब के द्वारा शामिल किया गया था, बताइए। तो कौन सा संविधान संशोधन के द्वारा, तो आपको पता रहना चाहिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1992 के द्वारा जो मतलब ग्राम पंचायत है जो भारतीय संविधान में क्या किया गया था, शामिल किया गया था। और इसमें 29 कार्य क्षेत्रों को जोड़ा गया था, 29 कार्य क्षेत्रों को जोड़ा गया था, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन भी भी आई है, नेक्स्ट शिफ्ट में आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और कौन से मतलब समिति, बलवंत सिंह मेहता समिति के सिफारिश पे ग्राम पंचायत का गठन किया गया था। और आपको बता दें, ग्राम पंचायत जो है आर्टिकल मतलब अनुच्छेद जो है 40 में वर्णित किया गया है। ग्राम पंचायत का आर्टिकल 40 में ए, मतलब क्या किया गया, वर्णित किया गया है, जिसमें आपको पहले भी बताए हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है भाग चार में है। कितना है, भाग चार में है, भाग चार में है। और आर्टिकल 36 से आर्टिकल 51 तक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लिया गया है, जो कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है आपको आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। तो ये भी नोट रखिएगा, नेक्स्ट शिफ्ट में आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए, उन्नीस सौ तिरानवे में संविधान में तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे बानवे के द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा मतलब क्या दिया गया है, मतलब प्रदान किया गया है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद देखिए आर्टिकल 243 न देख लीजिएगा, आर्टिकल 243 न के अनुसार हर पाँच वर्ष में पंचायत के नियमित चुनाव कराए जाने की मतलब क्या किया गया है, प्रावधान प्रावधान किया गया है। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन आपसे नेक्स्ट शिफ्ट में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, जो क्वेश्चन आज आया था, देखिए और भी आपको कोई क्वेश्चन याद होगा तो आप लोग कमेंट में लिख दीजिएगा, आपको क्या है कि आपको मतलब आंसर इसका नेक्स्ट शिफ्ट में दे दिया जाएगा। क्वेश्चन था, किस वर्ष में ताजमहल को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया है? तो देखिए, जो ताजमहल को विश्व धरोहर स्थल में उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया। कब? 1983 में शामिल किया गया है, ये नोट रखिएगा। उसके बाद देखिए, अहमदाबाद यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त भारत का पहला विश्व विरासत शहर है, तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
तो भारत का कौन सा जो पहला शहर है जो विश्व विरासत जो स्थल है उसमें घोषित किया गया था? तो अहमदाबाद। अहमदाबाद कहाँ? गुजरात में। ये नोट कर रख, नोट रख लीजिएगा। उसके बाद देखिए, भारत में विश्व धरोहर जो स्थल की संख्या 2023 में 40 विश्व जो धरोहर स्थल है, जिसमें से 32 जो है सांस्कृतिक और 7 जो है प्राकृतिक और एक जो है आपका मिश्रित स्थल इसमें शामिल किया गया है। तो इतना याद रखिएगा। अभी वर्तमान में विश्व धरोहर स्थल में भारत के जो स्थल शामिल है 40 है। और जो आपका ताजमहल है, ताजमहल को 1983 में विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया था। और भारत का जो पहला शहर है अहमदाबाद, जो कि गुजरात में है, उसको जो अहमदाबाद गुजरात को भारत में विश्व धरोहर स्थल में पहला बार शामिल किया गया था, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इनमें से कौन किराना घराना से संबंधित है? तो देखिए क्वेश्चन जो था पूछा था किराना घराना से संबंधित कौन सा व्यक्ति है, तो संस्थापक उस्ताद अब्दुल करीम खां और उनके जो मामू जान थे भाई उस्ताद अबू अब्दुल वहीद खां जो थे आपका जो किराना घराना से संबंधित है। तो नेक्स्ट के शिफ्ट में जितना भी घराना है, नेक्स्ट के शिफ्ट में जितना भी घराना से संबंधित जो व्यक्ति है वो आप देख के जाइएगा। जैसे मैं पंडित बिरजू महाराज कौन से घराना से संबंधित है, तो ऐसा क्वेश्चन जो है ना आपको देख के जाइएगा, क्वेश्चन भी, भी आई है। यदि यहाँ क्वेश्चन पूछ दिया है तो नेक्स्ट के शिफ्ट में भी ऐसा ही क्वेश्चन आपसे देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कितना भी भी आई क्वेश्चन है। अलाउद्दीन खिलजी ने मंगोलों से रक्षा के लिए कौन से शहर को बसाया था? तो देखिए जो मध्यकालीन भारत के इतिहास से क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको पहले भी बता दिए हैं, और अलाउद्दीन खिलजी से पहले भी जो फर्स्ट जुलाई 2023 को जो पेपर हुआ है उसमें भी पूछा गया है। तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी ने मंगोलों से रक्षा के लिए कौन सा शहर को बसाया था? तो सीरी शहर को। सीरी शहर को किसने बस, बसाया था? तो सीरी शहर को जो बसाया था अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बसाया गया है, ये याद रखिएगा। तो देखिए सीरी शहर जो है सीरी किले के रूप में जाना जाता है, सीरी शहर को सीरी किले के रूप में जाना जाता है, जिसे अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली में मंगोल आक्रमण से रक्षा, शहर की रक्षा के लिए सीरी जो मतलब जो किला है उसका निर्माण किया था और उसका नाम क्या पड़ गया? सीरी शहर नाम रखा गया था। उसके बाद देखिए क्या है, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में मंगोलों का पहला आक्रमण बारह सौ छियानवे ईस्वी में अलाउद्दीन ने जो मतलब आक्रमण हुआ था, जिसमें अलाउद्दीन ने इस आक्रमण का मुकाबला करने के लिए अपने मित्र जफर खां को भेजा। उसने जालंधर के पास मंगोलों का मुकाबला किया और उसमें क्या हुआ, उसमें क्या हुआ, उन्हें वो मारा भी गया। कौन? तो जफर खां, मतलब मंगोल से युद्ध लड़ते हुए बारह सौ छियानवे ईस्वी में जफर खां मारा जाता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अलाउद्दीन खिलजी, तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी जो है बारह सौ छियानवे से तेरह सौ बीस ईस्वी तक शासन करता है, तेरह सौ बीस ईस्वी तक, क्योंकि देखिए बारह सौ नब्बे से बारह सौ नब्बे से तेरह सौ तेरह सौ सोलह ईस्वी तक शासन करता है, सॉरी बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक। लेकिन जो खिलजी वंश का जो मतलब शासन चलता है बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस ईस्वी तक चलता है, याद रखिएगा। तो दिल्ली सल्तनत में पाँच पांच सल्तनत आया था। पहला दास था, या गुलाम वंश बोलिए या ममलुक वंश बोलिए, ठीक है। उसके बाद खिलजी वंश था, ठीक है। खिलजी के बाद तुगलक वंश आया, तुगलक वंश आया। उसके बाद सैयद वंश आया और सैयद वंश के बाद आपका लोदी वंश आया। तो पांच वंश का आपको नाम याद रखना है। उसके बाद लोदी वंश का जो अंतिम शासक होता है इब्राहिम लोदी को हरा के जो बाबर है वो मुगल वंश की स्थापना कर देता है। तो इतना भी आप याद रखिएगा। उसके बाद देखिए अलाउद्दीन खिलजी के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछ देगा, घोड़ा दागने, घोड़ा दागने और जो सैनिकों का हुलिया लिखने की जो प्रथा था उसका जो शुरुआत किया था, किसने शुरुआत किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। और आपको बता दें जो अलाउद्दीन खिलजी के समय जो कर व्यवस्था था, उपज का वन बाई टू भाग मतलब फिफ्टी परसेंट जो है आपका उपज का ले लिया जाता था, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए लूट का धन जिसे खम्स भी बोला जाता है, क्वेश्चन आपसे पूछ देगा जो दिल्ली सल्तनत में खम्स का क्या अर्थ है, तो खम्स जो है लूट का धन है। तो क्या था, जो पहले का जितना भी सुल्तान था, गुलाम वंश हो या खिलजी वंश में, उनके चाचा थे, तो वो जो थे जो लूट था, लूट का तीन माने थ्री, थ्री बाई मतलब वन बाई फोर हिस्सा लेता था। देखिए वन बाई फोर हिस्सा लेता था, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी जो है थ्री बाई फोर हिस्सा जो है लूट का मतलब लेने लगता है। तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकता है। उसके बाद देखिए मलिक काफूर, मलिक काफूर के बारे में आपको बताते हैं, जानते होंगे, पिछला शिफ्ट में बताए थे और नेक्स्ट शिफ्ट में भी क्वेश्चन पूछेगा। मलिक काफूर जो है आपका जो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहता था, जिसे अलाउद्दीन खिलजी दक्षिण भारत के अभियान में भेजा था, जिसे हजार दिनारी के नाम से भी जाना जाता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए श्री का किला बनाया, उसके बाद अलाई दरवाजा, अलाई दरवाजा जो है अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था। और जमैयत खाना जो मस्जिद है उसका भी निर्माण किसने किया था? जमैयत खाना जो मस्जिद का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था, ये भी नोट रखिएगा। उसके बाद क्वेश्चन क्या है नेक्स्ट, अल्बर्ट आइंस्टीन ने कौन से व्यक्ति से ज़्यादा प्रभावित थे? तो अल्बर्ट आइंस्टीन जो थे वो मतलब महात्मा गांधी जी से ज़्यादा प्रभावित थे। तो ये याद रखिएगा, बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आप लोग क्वेश्चन सही करके आए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन दो राज्यों की महिला साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो देखिए केरल में जो महिला साक्षरता दर है सबसे अधिक है, उसके बाद कौन है? मिजोरम भी है, याद रखिएगा। तो क्या है देखिए, केरल ने 93.91% साक्षरता दर के, दर के साथ शीर्ष स्थान पर, शीर्ष स्थान मतलब बरकरार किया है। उसके बाद लक्षद्वीप है जो कि 92.92.28% किया है। लेकिन राज्य पूछा है तो देखिए लक्षद्वीप जो है आपका, लक्षद्वीप जो है आपका वो केंद्र शासित प्रदेश हो गया। तो दो, दो राज्य पूछा था, तो पहला तो केरल है और दूसरा बताइए मिजोरम है। मिजोरम में 91.58% के साथ क्या है साक्षरता दर अधिक रहा है। और आपको बता दें देखिए जनगणना, जनगणना के बारे में बता दें अठारह सौ बहत्तर याद रखिएगा और अठारह सौ इक्यासी याद रखिएगा। देखिए अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के द्वारा भारत में पहली बार जनगणना स्टार्ट किया गया था और अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के द्वारा जो नियमित जनगणना जो प्रत्येक 10 वर्ष पर जो शुरुआत किया गया था लॉर्ड रिपन के द्वारा किया गया था, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नीना गुप्ता को दिसंबर 2021 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो नीना गुप्ता को दिसंबर 2021 में रामानुजन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए बक्सर का युद्ध किन के मध्य लड़ा गया था? तो देखिए बक्सर का युद्ध जो है किन के मध्य लड़ा गया था, तो आपको पता रहना चाहिए बक्सर का युद्ध जो है सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में, सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर में लड़ा गया था, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से जो कैप्टन मुनरो थे और जो मुगल के, मुगल की तरह, मुगल और ए, मतलब मुगल और अवध के नवाब के बीच में लड़ा गया था, याद रखिएगा। उसमें क्या होता है, देखिए जो मतलब बंगाल के नवाब होते हैं मीर कासिम होता है और अवध के जो नवाब होते हैं शुजाउद्दौला, दोनों का जो संयुक्त सैनिक होते सेना हो, जो होता है, बंगाल के नवाब जो मीर कासिम और अवध के नवाब जो शुजाउद्दौला थे, उनका जो मतलब क्या थे, जो संयुक्त सेना थे उसको मतलब मुनरो के द्वारा हरा दिया जाता है। और बक्सर का युद्ध ही एक ऐसा निर्णायक युद्ध था जिसने ये सिद्ध कर दिया था कि जो भारत, जो अंग्रेज जो है भारत पे शासन कर सकते हैं, ये याद रखिएगा, ये याद रखिएगा। क्योंकि देखिए सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में जो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध होता है, उसमें जो गवर्नर जो आपका लॉर्ड क्लाइव जो होता है, लॉर्ड क्लाइव जो है युद्ध को जीत जाता है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध होता है। उसके बाद जो महत्वपूर्ण युद्ध, युद्ध जो है, क्योंकि युद्ध से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा, पूछा जा सकता है, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था बताइए? पानीपत का द्वितीय युद्ध जो हुआ था पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था, हेमू और अकबर के बीच में, जिसमें अकबर विजयी हो जाता है। उसके बाद सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था, तो उसमें जो मराठा सेना जो है अब अहमद शाह अब्दाली से युद्ध हार जाता है और अहमद शाह अब्दाली जो है पानीपत का तृतीय युद्ध जीत जाता है। उसके बाद दो युद्ध और याद रखिएगा, ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे ईस्वी याद रखिएगा। ग्यारह सौ इक्यानवे में जो आपका पानी जो आ, मतलब ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में एक युद्ध होता है मोहम्मद गोरी और मोहम्मद गोरी और किसके बीच में युद्ध होता है, ए, मतलब मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में युद्ध होता है, जिसमें पृथ्वीराज चौहान जीत जाता है। और ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में क्या होता है, पृथ्वीराज चौहान की हार हो जाती है, ये याद रखिएगा। और मोहम्मद गोरी जो है युद्ध जीत जाता है, तो ये भी याद रखिएगा ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे ईस्वी का, ठीक है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैथमेटिक मैथमेटिक्स का जो मतलब क्वेश्चन था वो प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन, जो मतलब जो प्रीवियस जो मतलब जो पहले के शिफ्ट में जितना भी पेपर हुआ है उसी अनुसार मैथमेटिक्स का भी क्वेश्चन आ रहा है, रीजनिंग का भी क्वेश्चन आ रहा है और हिंदी का भी आ रहा है। हिंदी में आपका पर्यायवाची शब्द पूछा है, जैसे मैं यमुना का पर्यायवाची शब्द पूछा था तो कृष्णा होता है, सूर्यजा होता है, उसके बाद विलोम शब्द भी पूछता है, उसके बाद आपका विलोम शब्द के बाद आपका जो मुहावरा है, मुहावरा से भी क्वेश्चन आता है, रीजनिंग से भी क्वेश्चन आ रहा है, कैलेंडर से आ रहा है, वेन डायग्राम से आ रहा है, पेपर कटिंग से आ रहा है। तो ये सब जो टॉपिक है आप लोग देख के जाइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट जो शिफ्ट का एग्जाम आएगा उसमें मिलते हैं। और जो भी क्वेश्चन आपको सेकेंड शिफ्ट का जो थर्ड जुलाई 2023 में जो पेपर हुआ है उसका क्वेश्चन याद हो तो आप लोग कमेंट में लिखिएगा। Thank you.